तो यार गाइस आप लोगों को तो पता ही के पैसे की ज़्यादा किलत तो गई है वाइस्टोन में वाइस्टोन के लोग काफी ज़्यादा गरीब हो गए है और मैं जाता हूँ के पावरफल रोपीरो गरीब हो मैं चाहता हूँ के रोपीरो के पास और भी ज़्यादा पैसा आता रहे तब यार गाइस एक दो महीनों से न रोपी रो चोरी की लाइन में लग गया है छोटी मोटी चकारी नहीं करता है भाई साब रोपी रो कि किसी का पाकट मार लिए किसी के घर में चोरी कर ली नहीं भाई साब मैं वीकल्स की चोरी करता हूं वो भी ऐसे नॉर्मल कार बड़ी सुपर कार्स की जीप्स की एई स्डूवीज की गोड कार्स की चोड करता हूँ मैं जैसे क्या भी यहाँ पर मुझे कसीनों के अंदर एक एन्टिक रोट स्टर धिकाई देरी है इसको मैं चुराने चार हूँ लेकिन चुराओं कैसे यारे मेरे पास ये ग्रावी गन तो है अरे पता नहीं कौन चे करने लेकिन इससे नहीं इस पर असर नहीं हो रहा वैसे किसी पर हो रहा है चलो ये देख लेते पहले हम लोग अरे हां यार इस पर तो हो रहा है तो इस ग्रावी गन यहाँ सहल नहीं रही है और यहाँ पर ना रोट्स्टर के पास बैटने का उप्शन भी तो नहीं आ रहा ना चलो ठीक है कोई बात नहीं हम लोग यहाँ से निकली लेते हैं तो वो ठीक रहेगा लेकिन मैंने अभी तक ड्रिंक नहीं पी तो ड्रिंक कहा मिलती है है यही ना ग हाई दमाकेदार से drink बनाई है तो चलो ठीक क्या गार यार गाईस डृंक बन गई हैं हम लोग अब जल्दी से स्को गटक लेते हैं ओक वह यार गाईस मज़ आ गया चलो जल्दी से सको एक ही स्ट में पी लेते हम लोग ठीक है तो आज वीना मैंने एक अलग तरह की चोरी यार मतलब के मत सोची है क्यार गाइस आप लोगों को तो पत है कि अपने रोपिरो वाइस टूर्ण में पुलिस वीकल्स जो हैं बिलकुल बेकार हैं और यहां की बिचारी जो पुलिस है ना वहर वीकल्स बनाने में नाकाम रहती है कोई भी विकल्स का अच्छा ही बनता तो आर गाइस कन में एक सिटी क्या था वो स्पेस में है मतलब क्या आर गाइस आसमान में अंतरिक्स में हाँ वहाँ पर एक सिटी है लेकिन मुझे नि लगता था कि स्पेस में कुछ होगा लेकिन भाई साब यहाँ पर तो स्पेस में भी काफी ज़दा तरक्की हो गई है स्पेस के अंदर भाई साब सब कुछ है वहाँ पर पुलीस, मिलिटरी, लोग बगेरा सब कुछ है अच्छा गर आप लोगों यकीन है रहे तो वैसे ही मैं आज वहाँ पर जाओंगा न तो आप लोग यहाँ वीडियो का एंद तक देखते रहे न आप लोगों को पता चल जाएगा आप लोग देखी ले न ठीक है तो हाँ मैं क्या बात कर रहा था तो आज ना मैं स्पेस गैंग्स्टर सिटी की ना पुलिस कार चुराने वाला हूँ जो क्यार गाइस हैं काफी ज़दा यूनिक और अलग तरह की है मतलब कि बैटमैन की कार की तरह लगती है बाकी हैं बहुत ही ज़दा धमाकेदार तो आज ना मैं कुछ करने वाला हूँ उनी का तो आप लोग वीडियो को एंड तक जरूर देखना और हाँ हाँ क्या बोलते हैं उसे क्या कर देना हाँ सब्सक्राइब कर देना अगर गाइस आप लोगों ने अभी तक चैनल को नहीं किया है तो यार अभी मैं अपना टाइम फोकट क्यों कर रहा हूँ हमें जाना भी है यार भाई साब इस पेस वाले सिटी में कि मैं कौन से स्पेस वाले सिटी में गया था ठीक है तो अभी तब फिलाल मैं अपनी इस जीप को फुल स्पीड में बगा रहा हूँ ताकि हम लोग उस जगह पर पहुंच जाएं जहां पर नहीं हम लोग अपना काम कर सकते हैं मतलब के जहां से सीक्रिट ट्रिक है सीक्रिट तरीका है जिससे हम लोग पहुंच जाएंगे स्पेस वाले सिटी में भाई साब तो अभी क्या करना है अपने को अपने को ले लेना है राइट साइड पर टरन ओके अब फिर से अपने को ले लेना है लेफ्ट साइड पर ट्रन थोड़ सा एक्सिडन्ट हो गया लेकिन चलो कोई बात नहीं नो दिक्कत नो ट्रिंशन तो ठीक है अब चलो हम लोग अपनी जीब को फिट से बगाते हैं औरे औरे भाई साब यहाँ पर तो ट्रेफिक लग रही है औरे यह मैंने कट मार रिलीज को लेकिन अलकी सी अपनी जीब ठुक गई कोई बात नहीं अपनी काएं ठुकने दो भाई साब तो अभी ना ना गाई हम लोग नीली पहाड़ी पर आ चुके हैं अब बस अपने को न इस पहाड़ी के अंदर ऑले रास्ते में जाना है और वहाँ पर ना गाई उधर के जादूई पानी में जम्प मार लेना है फिर हम लोग यार गाईस इस पेस में पहुंच जाएंगे मैं बोलता था ना गाईस कैर इस पहाड़ी में कोई ना कोई चमतकार जादू है अरे भाई साब है टिपसन ने देखो बना ली ना एक ट्रिक जिससे वो इस पेस में जाता रहता है अरे मैंने दो लोगों को उड़ा डाला गाईस लेकर मेरे पीछे पुलिस नहीं लगी है वैसे वाई यार यार ये कैसे औरे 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 ये क्या हुआ ट्रक के साथ औरे ये क्या हुआ चलो ठीक है कोई बात नहीं हम लोग अब जल्दी से यहाँ पर नीली पहाडी के अंदर गुश चुके हैं अब यहाँ पर ना अपने को जीप को अधर रोक लेना चाहिए और उतर के यहाँ से निकल लेना चाहिए हाँ तो अपने को जाना यह जो गेट है ना इसके पीछे वाले रास्ते में साथ ब्लॉक गिन कर और यहाँ पर कैसे गिनेंगे हम लोग एक दो तीन चार पांच छे साथ तो हमें यहाँ से जंप मार लिना है ठीक है वान टू थ्री तो भाई से जंप मार लिया यह हम लोग ने और यह हम लोग अंदर चले गए तो अभी यहार गाई देखना मैं गायब हो जाओंगा और जाला जाओंगा कहां पर इस्पेस में तो यहाँ गाईस यह तेखो भी लिया है छोटा सा घर है लेकिन आर गाइस अपने लिए ठीक है कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है ना अपने लिए मतलब के छोटी सी जगा तो उन चाहिए ना भाई साथ जहां पर हम लोग रह पाएं तो यह है वो चोटी सी जगा अरे यह क्या कर रहो मैं ओके तो आ यहां पर किदर है थाना ओके नजर आ गया यहां पर गाइस थाना यहां पर मार्क लगा लिया है अब मुझे चाहिए एक वीकल जिसमें बैठ आर गाइस यहां पर मैं पीछा करूं थाना के लिए तो यह देखो यार गाइस एक पुलिस कार तो इदर से गुजर रही है वा यार गाईस क्या तो पुलिस कार है बिल्कुल बैटमैन की पुलिस कार लग रही है यह तो अरे यार मतलब कि आज हम लोग गाईस बैटमैन की पुलिस कार चुराएंगे अरे अब यह कौन सी कार थी अरे यह अब कौन सी कार थी यार भाई साब यह भी पुलिस की विकले क्या अरे हाँ यार गाइस यह पुलिस की जीप है बड़ी वाली चलो ठीक है पहले इसको चुराते हैं और पहले इसको ठिकान लगाते हैं दो वीकल से यार गाइस यहाँ पर पुलिस के एक तो मैंने उठा लिया है दूसरा हम लोग बाद में उठा लेंगे लेकिन पहले अब हम लोग अपने पीछे से फुली सटवाएंगे भाई साब क्योंकि आपने ने एक चीस्तो चुरा लिये न अब इसका खयाल रखना पड़ेगा पहले तो यार तो चलो अभी कहां लेकर जाओं मैं इसको ये सोच रहा हूँ अम ठीक है कहां करूं इसको अब मैं ये क्या हो गया यार मेरे से ओके अब मैं इसको लेकर किदर जाओं मज़े तो ये समझ में नहीं आ रहा वीकल तो आर गाईस काफी ज़ता दमा किदर मिला है लेकिन अब क्या करेंगे इसका इसको छुपाएंगे किदर चलो ठीक है यहां पर मैं बीच मा आ गया हूँ इदर मैं थोड़ सा सेफ लग रहा हूँ हाँ क्योंकि यार गाईस यहां पे अरे रेड जोन आ गया अरे यार अब कहां भागूँगा मैं गाईस इदर तो काफी चुदा दिक्कत हो गई अरे यह वीकल कैसा है यह तो कल्टियां पल्टियां मार रहा है अरे भाई साब खतरनाक वीकल्स हैं यह मुझे नहीं था पता हम क्या करें एक वीकल को तो आर गाईस मैंने चुरा लिया है अब क्या करें अब क्या करें जल्द सोच यार रोपी रो कुछ सोझ हाँ मैं इसको ना केसी अच्छी जगह पे छुपा लिता हूँ जहां पर ने आर गाइस कोई नजर ना आ रहा हूँ ठीक है ओके यहां पर छुपा हूँ हाँ ठीक है यह जगह भाइस मुझे काफी ठीक लग रही है मतलब कि काम करते हैं यहाँ परना हम लोग इसको इधर टन करते हैं और यह यहाँ पर इधर चुपा लिते हैं इधर पीछे की साइड देना आर गाइस तो मुझे नहीं लागता कि यहाँ पर ज्यादा लोग आते हongगे ठीक है तो इसको मैंने आरा गाइस करोड तो देही देगी आराम से देदेगी तो आर गाईज अभी पहरे हम लोग इस लोकेशन लोग देख लेते हैं कि ये किदर है भाई साब ये है बिग रेस मिशन के करीब ठीक है अभी एक विकल को मैंने यहाँ पर चुपा है अब चलो पुलिस का स्टार लगा हुआ होगा ठाना में जाने की जरुवती नहीं पड़ी यार गाईज एक विकल तो अपने को जैसे ही निकले तब मिल गया ठीक है अब जो पुलिस के पास बैटमैन वाली कार है वो चुरानी है सिर्फ अरे ये क्या है अरे ये कौन सी बाईक है लगता है यार गाईज ये ट्रॉन बाई है उसके बाद यार गाईज तीन चार करोड तो अपनी जैब में होंगे भाई साब आराम से बिलकुल आराम से यार गाईज तो सामने एक विकल खाली खड़ा है चलो चलकर इसको देखते हैं और क्यों न हम लोग इसको चुरा लें मैं तो ये सोच रहा हूँ भाई साब ठी ओकेई ये देखो सामने से पुलिस की बैटमेन अलिकार आ रही है उतर जा साले पुलीस कार से तो यार गाईज ये उतरेगा भी खोदी और देखो फिर मैं क्या करता हूँ उतर जा ओ एलो और ये तो भाग रहा था उतर नहीं रहा था चलो ठीक है मैंने भी इसको उतार ही दिया और अब मैं यहां से लेकर निकल लहूँ इस पुलीस कार को वाओ यार गाईज ये कितनी ज़्यादा फास्ट है अरे यार मुझे यकीन नहीं आ रहा क्यार गाईज मैंने इतने धमाकेदार वहीकल को आज चलाया है अरे भाई साहब वाओ यार गाईज की स्पीटो का सफी ज़्यादा है बस यह मसला है कि यार गाईज यहां पड़ जो है ना मैं नायर इसको सभी से चला नहीं पा रहा हूं छोटी रोड है ना इस वजह से तो अब कहां चुपाएं इसको एक बोट टार गाईज बोट बोल रहा हूं एक वीकल टार गाईज मैंने उदर पाएं एम यार पिरास्ता भी तो नहीं बचाना किदर करें इसको अरे यार यह तो दिक्कत हो गई चलो ठीक है यहां पर जो गली है ना यार गाईज इसको हम लोग इदर छुपा लेते हैं ठीक है चुपको चुप गई अरे लगता है पुलिस की कारारी पिछे से अरे इस्टॉन बागी दूसरे विकल को बिजवा देंगे ना सीक्रेट ट्रिक से तो आर गाइस मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाइ बाइ